हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome to Umang tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Chhattisgarh के राजकीय प्रतीक चिन्हों के बारे में, जिसमें हम लोग कुल आठ चिन्हों को अध्ययन करेंगे। कौन-कौन से आठ चिन्ह हैं जिसमें हम Chhattisgarh के प्रतीक चिन्हों के बारे में अध्ययन करते हैं? तो राजकीय पशु के बारे में समझेंगे, राजकीय पक्षी कौन सा है, राजकीय वृक्ष, राजकीय प्रतीक चिन्ह, राजकीय गमछा, राजकीय प्रतीक वाक्य, राजकीय गीत और राजकीय भाषा। ये राजकीय प्रतीक चिन्ह जो है, राजकीय पशु, पक्षी, वृक्ष, प्रतीक चिन्ह, गमछा, वाक्य, गीत और भाषा, इन सबको आज क्लास में समझने का प्रयास करेंगे। राजकीय पशु की बात करें तो Chhattisgarh का जो राजकीय पशु है वो है वन भैंसा, जिसको वाइल्ड बफेलो कहा जाता है। इसकी वैज्ञानिक नाम की मैं अगर बात करूं तो इसको कहा जाता है बु, बुबेलस बुबेलिस, ठीक है, बुबेलस बुबेलिस या फिर बुबलस अर्नी, ठीक है, बुबलस बुबेलिस या फिर बुबलस अर्नी। जो मा, मादा रहती है, मादा वन भैंसा रहती है, उसको अर्नी कहा जाता है, और जो नर वन भैंसा रहता है उसको अर्ना, ठीक है। ये कब राजकीय पशु घोषित किया गया था? तो 2001 में इसे राजकीय पशु घोषित किया गया। इसके अन्य नाम और क्या-क्या मिलते हैं? एक तो वाइल्ड बफेलो हो गया अर्थात वन भैंसा, बुबेलस बुबेलिस या बुबेलस अर्नी। नर वन भैंसा को याद रखिएगा अर्ना कहा जाता है और मादा वन भैंसा को अर्नी, ठीक है। अब इनका संकेंद्रण कहाँ है? संकेंद्रण अर्थात कहाँ बेसिकली सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, तो ये याद रखिएगा उदंती अभ्यारण्य, पामेड़ अभ्यारण्य और इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। अब इसको याद कैसे करें, तो याद रखिएगा यूपीआई करके, ठीक है, यूपीआई, यू से उदंती, पी से पामेड़ और ई से आई से इंद्रावती, तो यूपीआई में पाया जाता है क्या? वन भैंसा। ऐसा करके आप याद रख सकते हैं। संकट क्या है इनको, इनको समस्या क्या है, क्यों ये राजकीय पशु बनाया रहे हैं? याद रखिएगा जिनको राजकीय पशु बनाया जाता है, राजकीय या फिर राष्ट्रीय पशु बनाया जाता है, वो संकटग्रस्त रहते हैं और संकटग्रस्त पशु पक्षियों को ही राजकीय या राष्ट्रीय बनाया जाता है ताकि उनकी सुरक्षा की जा सके। इनको किससे खतरा है? तो इनको शिकार का खतरा है, शेर से, मानव शिकारी से, और सबसे बड़ा जो इनके लिए नुकसान है वो है रिंडर पेस्ट नामक बीमारी, ठीक है, इनके लिए सबसे बड़ा संकट है। रिंडर पेस्ट को हम लोग ऐसी बोलचाल की भाषा में बोल सकते हैं खुरहा चपका, जो छत्तीसगढ़ी में बोला जाता है, गायों को होता है, बैलों को होता है खुरहा चपका, ठीक है। उनके जो खुर हैं उसमें हो जाता है, वो बीमारी है आपका रिंडर पेस्ट नामक बीमारी, जिसके कारण ये खाना खाना बंद कर देते हैं, बीमार रहते हैं और धीरे धीरे इनका शरीर जो है वो गिरे गिर जाता है और लास्ट में इनकी मृत्यु हो जाती है। राजकीय पशु वन भैंसा के समान ही एक और चीज दिखता है जिसको कहा जाता है गौर या फिर बायसन। याद रखिएगा बायसन का ऊपर वाला जो ये वाला हिस्सा है ये उभरा रहता है। आप लोग बाहुबली मूवी देखे हैं तो भल्लाल देव जिसको हराए रहते हैं वो बनभैंसा नहीं रहता, वो रहता है बायसन।
ध्यान दीजिएगा, उनके मध्य युद्ध होता है तो गौर रहता है, गौर नहीं है ये आपका वन भैंसा हमारा राजकीय पशु है, ना कि गौर। गौर का ऊपर का हिस्सा जो ये वाला है वो ऊपर उठा रहता है। ये नॉर्मल भैंसे के समान दिखेंगे, लेकिन इनका शरीर जो रहेगा वो हिष्ट पुष्ट रहेगा। चलिए राजकीय पशु के बाद अगला जो हम लोग देखते हैं वो है हमारा राजकीय पक्षी। राजकीय पक्षी कौन सा है? तो पहाड़ी मैना, ठीक है। हिल मैना जो है वो पहाड़ी पक्षी के रूप में जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम की अगर मैं बात करूं तो वैज्ञानिक नाम है ग्रेकुला रेलिजियोसा पेनिनसुलेरिस। ग्रेकुला रेलिजियोसा पेनिनसुलेरिस राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना का वैज्ञानिक नाम है। ये भी 2001 में राजकीय पक्षी घोषित हुआ है। और इसका जो संरक्षण है वो किया जा रहा है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में पहाड़ी मैना को संरक्षित किया जा रहा है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है ये कांगेर घाटी में स्थित है, बस्तर जिले में। क्लियर है? जब हम लोग भूगोल में ये सारी चीजें पढ़ेंगे, राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य, तो उसमें आपको और डिटेल में फिर बता दूंगा। मैना के समान ही एक और दिखता है जो है पहाड़ी मैना के समान ही, वो है मैना। ध्यान रखिएगा पहाड़ी मैना के में शरीर में इस प्रकार के वो रहेंगे, लेकिन जब नॉर्मल मैना रहेगा उसमें नहीं पाया जाता। ये पहाड़ी मैना कॉपी करने के लिए बहुत फेमस है, बहुत अच्छी मधुर आवाज निकालती है, ठीक है, लेकिन शिकारियों के द्वारा इसका भी शिकार किया जाता है, जिसके कारण ये भी संकटापन्न स्थिति में है। तो राजकीय पशु कौन सा हो गया? वन भैंसा, वाइल्ड बफेलो। और राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना या हिल मैना, जिसका वैज्ञानिक नाम है ग्रैकुला रेलिजियोसा पेनिनसुलेरिस। अब बात करते हैं Chhattisgarh के राजकीय वृक्ष का, ठीक है। राजकीय वृक्ष क्या होगा? तो साल या सराई जो है ये Chhattisgarh का राजकीय वृक्ष है। इसका अगर वैज्ञानिक नाम देखें तो Chhattisgarh के राजकीय वृक्ष का या फिर साल या सराई का वैज्ञानिक नाम है सोरिया रोबस्टा। इसका जो संकेंद्रण है वो बस्तर संभाग में बेसिकली पाया जाता है। बस्तर को ही साल वनों का द्वीप भी कहा जाता है। अब इनको भी क्या खतरा है, राजकीय वृक्ष घोषित क्यों किए हैं? तो अवैध कटाई इनके लिए सबसे बड़ा खतरा है। साथ ही एक बीमारी होती है इन वृक्षों को में, उसको कहा जाता है साल बोरर। बीमारी के बारे में पूछ लिया जाता है तो याद रखिएगा साल वृक्ष में कौन सी बीमारी लगती है? साल बोरर नामक बीमारी लगती है। क्लियर है? एक पौधा और दिखाई देता है जो उसी के समान लगता है, वो है सागौन। साल और सागौन में अंतर है, याद रखिएगा। जो सागौन के पत्ते रहते हैं बहुत बड़े रहते हैं और सागौन को टिक वुड कहा जाता है। ये सराई वुड या साल वुड है। तो टिक वुड हमारा राजकीय वृक्ष नहीं है, याद रखिएगा। हमारा राजकीय वृक्ष क्या है? साल या सराई, जिसको सूर्या रोबस्टा कहा जाता है। अब एक चीज नोट करके आप याद रख सकते हैं, बस्तर के कोमलनार एवं मगनार क्षेत्र में ऊंचे ऊंचे साल वृक्ष पाए जाते हैं जो नेपाल के तराई के समान है। प्रदेश में सर्वोत्तम किस्म के साल वन केसकाल घाटी कोंडा गांव में ही क्या होते हैं, पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं अगर आपको पूछे, सर्वोत्तम किस्म के साल वन जो है केसकाल घाटी कोंडा गांव में पाया जाता है।
सागौन वन कहाँ पाया जाएगा? तो खुरसेल घाटी में पाया जाता है, उसको भी आगे देखेंगे, अभी बता दिया बस मैं। चलिए, राजकीय वृक्ष के बाद सबसे इंपॉर्टेंट जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो है हमारे छत्तीसगढ़ की शान, हमारे छत्तीसगढ़ का राजकीय प्रतीक। ये जो प्रतीक चिन्ह है इसके बारे में नोट करके आप याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ के प्रतीक चिन्ह को 4 सितंबर 2001 को राज्य शासन द्वारा स्वीकृति प्रदान किया गया है और तब से ये छत्तीसगढ़ का प्रतीक चिन्ह है। अब इस प्रतीक चिन्ह में क्या क्या है तो आप ध्यान से देखते हैं, एक एक को हम लोग इसको तोड़ते हैं पिक्चर बाय पिक्चर। तो सबसे पहला चीज इसमें जो हमको देखने को मिलेगा वो मिलता है इस गोले के ऊपर छत्तीसगढ़ों से घिरा हुआ गोलाकार चिन्ह। ये टोटल छत्तीसगढ़ है जो शिवनाथ नदी के ऊपर 18 गढ़ और शिवनाथ नदी के नीचे 18 गढ़ की जो गढ़ व्यवस्था थी कलचुरी काल में, उसी छत्तीसगढ़ों को यहाँ पे बनाया गया है आउटर वो में। और इसका रंग कैसा है तो इसका रंग याद रखिएगा हरा रंग से बनाया गया है छत्तीसगढ़। जो क्या दर्शाता है यह हरा रंग? तो छत्तीसगढ़ की वन संपदा, प्राकृतिक सुंदरता, समृद्धि का ये प्रतीक है। अब ये सारी चीजें हम लोग क्यों कर रहे हैं, हरा रंग क्यों डाल रहे हैं कि हमारे यहाँ वन संपदा है, प्राकृतिक सुंदर सुंदरता, समृद्धि है, कैसे पता? तो हमको पता चला छत्तीसगढ़ को एक हर्बल स्टेट का जो दर्जा है वो प्राप्त हुआ है 2001 में। 4 जुलाई 2001 को छत्तीसगढ़ को हर्बल स्टेट घोषित किया गया है। हर्बल स्टेट का मतलब ही है कि वहां की वन संपदा, प्राकृतिक सुंदरता अपार मात्रा में है, ठीक है। इसलिए जो छत्तीसगढ़ है उसका गढ़ों का जो हरा कलर है वो रखा गया है हरे कलर में, और वो दर्शाता क्या है तो वन की संपदा, प्राकृतिक सुंदरता और समृद्धि को। इसके बाद छत्तीसगढ़ चूंकि कृषि प्रधान राज्य है, इसलिए यहाँ धान की जो खेती होती है बहुत अच्छी मात्रा में होती है। कृषि प्रधान राज्य होने के कारण इसमें हम लोग अब धान की बालियां इसमें यूज की गई है, ठीक है। जो छत्तीसगढ़ का प्रतीक है उसमें धान की बालियां यूज की गई है, जिसका रंग है सुनहरा रंग, गोल्डन कलर का। ये कृषि प्रधान राज्य का प्रतीक है, गोल्डन कलर का आपका प्रतीक चिन्ह में धान की बाली। धान की बाली के बाद चूंकि छत्तीसगढ़ भारत राज्य के अंतर्गत आता है, इसलिए भारत के जो अशोक स्तंभ का प्रतीक है उसको इसके बीच में रखा गया है, जिसमें आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। तो मध्य में भारत का प्रतीक अशोक स्तंभ लगा हुआ है जो लाल रंग से बना हुआ है, ठीक है। ये भारत संघ के प्रति सत्य निष्ठा का प्रतीक है। क्योंकि हम लोग किसके संघ के प्रति सत्य और निष्ठावान है, भारत संघ के प्रति, इसलिए भारत सरकार का जो अशोक स्तंभ है उसको बीच में केंद्र में स्थान दिया गया है। इसके बाद इसमें एक वाक्य लिखा हुआ है छत्तीसगढ़ शासन। जो छत्तीसगढ़ शासन लिखा हुआ है यह नीले रंग में लिखा हुआ है, और भारत संघ, संघ में नाम के प्रतीक के रूप में ये जो छत्तीसगढ़ शासन है ये भारत संघ का एक राज्य का नाम है, ये दिखाया गया है। राज्य के नाम का प्रतीक है कौन सा, छत्तीसगढ़ शासन। इतनी आकृति के बाद याद रखिएगा नदियों को, चूंकि हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में अपार नदियां हैं, बहुत सारी नदियां हैं, ठीक है, सैकड़ों की मात्रा में नदियां हैं, तो नदियों से ये क्या है, अपार जल संसाधन है, उसको दर्शाने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे ये आप ध्यान दीजिएगा, झंडे के कलर में तीन लहराती रेखाएं प्रदर्शित की गई हैं जो तिरंगे के रूप में है, ठीक है। ये Chhattisgarh की अपार जल संसाधन एवं एकजुटता का प्रतीक है। इसके बाद Chhattisgarh में ही ध्यान रखिएगा विद्युत संपदा के लिए भी हम लोग धनी है, सरप्लस स्टेट माना जाता है, तो विद्युत संकेत भी दिया गया है जिसका रंग नीला है, ठीक है। ये Chhattisgarh की ऊर्जा का की सक्षमता का प्रतीक है जो 2008 से Chhattisgarh को जीरो पावर कट राज्य जो है वो बन चुका है। ये इसी कारण ऊर्जा का क्या है, सक्षमता, हम लोग एनर्जी डेवलप करने में, एनर्जी बनाने में क्या है, सक्षम है, ये उसका प्रतीक है। तो आशा है कि आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी। एक बार मैं फिर इसको ब्रीफ करके आपको बताता हूं। सबसे पहले Chhattisgarh से घिरा हुआ गोलाकार चिन्ह है। यह जो चिन्ह है ये हरे रंग में है और ये Chhattisgarh की वन संपदा, प्राकृतिक सुंदरता, समृद्धि का प्रतीक है। Chhattisgarh को चूंकि 4 जुलाई 2001 को हर्बल स्टेट घोषित किया जा चुका था, उसके बाद यह प्रतीक चिन्ह लाया गया है, ठीक। इसके बाद धान, चूंकि हमारा Chhattisgarh कृषि प्रधान राज्य है, धान से संपन्न है, इसलिए सुनहरे रंग से Chhattisgarh की धान की बालियों को यहाँ जगह दिया गया है प्रतीक चिन्ह में। उसके बाद लाल रंग से बनाया गया है भारत का प्रतीक अशोक स्तंभ, जिसमें भारत संघ के प्रति सत्य एवं निष्ठा का ये प्रतीक दर्शाता है। इसके बाद Chhattisgarh का के लिए Chhattisgarh शासन लिखा गया है जो नीले रंग में है और यह भारत संघ में राज्य के नाम का एक प्रतीक है। इसके बाद तीन लहराती हुई नदियों की रेखांकित लहरें हैं जो तिरंगे के रूप में है और Chhattisgarh की अपार जल संसाधन एवं एकजुटता का प्रतीक है। इसके बाद आते हैं नीले कलर से ही आपका विद्युत संकेत, जो यह दर्शाता है कि Chhattisgarh की ऊर्जा सक्षमता कितनी है, ठीक है। 2008 में चूंकि Chhattisgarh को जीरो पावर कट या सरप्लस राज्य का दर्जा मिल चुका था, तो यह उसको दर्शाता है। अब बात करते हैं Chhattisgarh के राजकीय गमछे का। जो राजकीय गमछा है ये बेसिकली टसर सिल्क और खादी से निर्मित गमछा है, अर्थात कॉटन गमछा। एक है आपका टसर सिल्क और दूसरा खादी, दो अलग अलग वैरायटी के आपको गमछे मिलते हैं, ठीक है। टसर सिल्क और खादी के गमछों में क्या क्या है, तो इसका लोकार्पण पहले देखें तो लोकार्पण हुआ है 14 अक्टूबर 2021 को। निर्माण किसके द्वारा किया जाता है इसका, तो टसर सिल्क से और खादी से, अर्थात कॉटन से बनाया जाता है, ठीक है। बुनाई कहाँ कहाँ की जाती है, तो सिवनी और चांपा के बुनकरों के द्वारा इसकी बुनाई की जाती है। इसका मेजरमेंट आपको मैं अगर बता दूं तो दो अलग अलग मेजरमेंट में मिलते हैं, 79 इंच और 26 इंच का और 71 इंच और 24 इंच का। मतलब ये और ये इसका डायमेंशन रहेगा या फिर इसका डायमेंशन ऐसा रहेगा। कई कई स्रोतों में ये अलग मिलता है। मैं ये डेटा क्यों यूज कर रहा हूं मैं आपको बता दूं, ये जो डेटा है ऑथेंटिक ऑफिशियल वेबसाइट का डेटा है। इसमें क्या क्या चीज छपा हुआ है, तो इसमें राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना, राजकीय पशु वन भैंसा, गोदना चित्रकारी, बस्तर के प्रसिद्ध गौर मुकुट, मांदर, लोक नृत्य करते हुए कलाकार, धान की बाली, हल जोतते किसान और सरगुजा की पारंपरिक भित्ति चित्रकला का इसमें क्या किया गया है, अंकन किया गया है। अब एक एक को देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका ये वाला जो गमछा है ये है टसर सिल्क और खादी से निर्मित hand printed handloom tussar and टसर सिल्क राजकीय गमछा, जिसका रेट जो है वो पंद्रह सौ चवालीस रुपए है। डायमेंशन आप यहाँ देख सकते हैं 79 इंच इंटू 26 इंच, ठीक है। और ये Chhattisgarh हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम डिपार्टमेंट का है, Chhattisgarh सरकार का ही। ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं। तो ये टसर सिल्क राजकीय गमछा का प्राइस कितना है? पंद्रह सौ चवालीस रुपये पचपन पैसे, ठीक है। दूसरा आता है इसी में टसर सिल्क के अलावा खादी से निर्मित, ठीक है, प्रिंटेड कॉटन ब्लेंड राजकीय जो गमछा है इसका रेट है दो सौ उनचास रुपये और इसका डायमेंशन देखेंगे तो seventy one into twenty four inch, ठीक है, इसका प्राइस है दो सौ उनचास रुपये, ठीक। इसमें भी आप ध्यान से देखेंगे धान की बालियां हैं, बस्तर के भित्ति चित्र हैं, मांदर है, या आपका गौर मुकुट है, इस प्रकार से अलग अलग चित्रकारी इसमें की गई है। प्रीवियस में भी आप देखेंगे तो वही चीज आपको दिखेगा, ठीक। धान, अब इसमें जो महंगा वाला है उसमें याद रखिएगा इसमें धान अंकुरित वाला है और जो सस्ता वाला आपका है इसमें धान बड़ा हो चुका है, धान की बालियां इसमें दिखेंगी आपको। तो इस प्रकार से दोनों में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। वैसे इस टाइप का डिफ्रेंशिएट करने नहीं पूछेगा। अब बात करते हैं Chhattisgarh का प्रतीक वाक्य, गढ़बो नवा Chhattisgarh. छत्तीसगढ़ी भाषा में ये लिखा गया है, जिसका अर्थ होता है नए Chhattisgarh का निर्माण करेंगे, ठीक है। तो इसका अर्थ क्या होगा? नए Chhattisgarh का निर्माण करेंगे। ये इसकी घोषणा की गई, कब की गई थी? तो Chhattisgarh के तत्कालीन मुख्यमंत्री सीएम भूपेश बघेल जी के द्वारा 26 जनवरी 2009 को यह जो राजकीय प्रतीक वाक्य है गढ़बो नवा Chhattisgarh यह दिया गया था। राज्य में अधिसूचना द्वारा कब प्रकाशित हुआ? तो 5 जून 2019 को Chhattisgarh का प्रतीक वाक्य बनाया गया और अधिसूचना के द्वारा, राज्यपाल के अधिसूचना के द्वारा यह जन सामान्य के को सूचित किया गया। इसका स्लोगन क्या है? ये जो स्लोगन है, इस स्लोगन गढ़बो नया Chhattisgarh का इस्तेमाल कांग्रेस द्वारा अपने घोषणा पत्र में किया गया था। प्रमुख बिंदु क्या है? तो पूर्ववर्ती सरकार ने प्रतीक वाक्य विश्वसनीय Chhattisgarh दिया था, क्रेडिबल Chhattisgarh, जब डॉक्टर रमन सिंह जी की सरकार थी, ठीक है। विश्वसनीय Chhattisgarh के नारे को भाजपा के वरिष्ठ नेता नितिन गडकरी ने दिया था। क्रेडिबल Chhattisgarh, तब आता था इनक्रेडिबल इंडिया वाला concept, incredible India credible Chhattisgarh ऐसा कहा जाता था, ठीक है। अविश्वसनीय भारत, विश्वसनीय Chhattisgarh, ये हमारा पहले राजकीय प्रतीक वाक्य था। अब चेंज होके क्या हो गया है? गढ़बो नवा Chhattisgarh, और इसमें अतिशयोक्ति नहीं होगी कि ये गढ़बो नवा Chhattisgarh धीरे से परिवर्तित हो जाए। अब बात करते हैं राजकीय गीत का। राजकीय गीत कौन सा है? तो अरपा पैरी के धार। इसके रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता हैं डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा जी, ठीक है। ये Chhattisgarh का राजकीय गीत कब से लागू किया गया? तो 2 फरवरी 2020 को Chhattisgarh का राजकीय गीत लागू किया गया। इसको गाने के लिए, गाने का नियम क्या है, इसका गाना गायन कब किया जाता है? तो प्रत्येक शासकीय कार्यक्रम की शुरुआत में इसका गायन किया जाना है, ऐसा उल्लेखित है, ठीक है। इसमें कितनी नदियों का उल्लेख है? तो कुल 4 नदियों के बारे में उल्लेख मिलता है, महानदी, अरपा, इंद्रावती और पैरी, ठीक है। कौन कौन सी? महानदी, अरपा, इंद्रावती और पैरी। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, मापी, महानदी, अरपा, पैरी और इंद्रावती, मापी करके या जो भी है अपने हिसाब से वर्ड बना लीजिएगा। कितने जिलों का उल्लेख है? तो सात जिलों का उल्लेख है। कौन कौन से सात जिले? तो रायगढ़ जिसको मुकुट के रूप में उल्लेख किया गया है, सरगुजा और बिलासपुर को भुजा के रूप में, रायपुर को कमर के रूप में और दुर्ग और बस्तर को पायल के रूप में तथा राजनांदगांव को एक कमरबंद के रूप में उल्लेखित किया गया है। तो कुल मिलाकर रायगढ़ एक, सरगुजा दो, बिलासपुर तीन, रायपुर चार, दुर्ग पांच, बस्तर छह और राजनांदगांव सात जिला। ठीक है, इसके गायन की अवधि कितनी है? तो याद रखिएगा एक मिनट पंद्रह सेकेंड। पहले ये अवधि कितनी थी? तो छह मिनट छत्तीस सेकंड की अवधि थी पूर्व में, अब इसका गायन अवधि एक मिनट पंद्रह सेकेंड है। क्लियर है? अरपा पैरी के धार राजकीय गीत जो है ये किसको डेडिकेटेड है? तो छत्तीसगढ़ महतारी को डेडिकेटेड है। इसमें मैं जो उल्लेख है उसको बता दे रहा हूं नदियों का। अरपा पैरी के धार, दो नदी यहाँ हो गई, महानदी है अपार, इंद्रावती है पखारे तोरे पैया। तो यहाँ तीन नदी जो है, चार नदी, अरपा, पैरी, महानदी और इंद्रावती। ठीक है, इसके बाद रायगढ़ है सुघर तोरे मोर मुकुट, सरगुजा और बिलासपुर है बैहा, रायपुर कन्या सही घाते सुघर फबे, दुर्ग बस्तर सोहाय पजनिया, नांदगांव नवा करधनिया महू पांव परों तोर भुइया। तो यहाँ रायगढ़, रायपुर, नांदगांव, सरगुजा, बिलासपुर, दुर्ग और बस्तर, कुल मिलाकर सात जिलों का उल्लेख है। ठीक है, अंतिम है हमारा राजभाषा छत्तीसगढ़ी। ठीक है, तो राजभाषा क्या है हमारी? छत्तीसगढ़ी है। छत्तीसगढ़ी में याद रखिएगा यहाँ हिंदी भी बोला जाता है। ठीक, तो छत्तीसगढ़ी में कौन कौन से क्षेत्र में कौन कौन सी भाषा बोली जाती है? तो ये ग्रीन वाला जो है यहाँ छत्तीसगढ़ी बोला जाता है, इधर आपका सरगुजा या कुड़ुक बोला जाता है, जशपुर में सदन या सदरी बोला जाता है, बस्तर कोंडागांव साइड हल्बी, और इधर आप देखेंगे तो ये गोंडी बोली चलती है नारायणपुर, बीजापुर, दंतेवाड़ा और सुकमा में। गोंडी बोली या उससे मिलती जुलती जो बोली रहती है वहाँ की लोकल लैंग्वेजेस, ठीक है, जैसे परजी, दोरली, तो वो उस भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। लेकिन छत्तीसगढ़ की राजकीय भाषा अगर बोला जाए तो छत्तीसगढ़ी। ठीक है, अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की राजकीय माता जो छत्तीसगढ़ महतारी हैं, इनके बारे में। छत्तीसगढ़ महतारी का फोटो आप देखेंगे हर शासकीय कार्यालय में मिलेगा। कुछ इस प्रकार से छत्तीसगढ़ी महतारी दिखते हैं, छत्तीसगढ़ महतारी। इनके मूर्ति का अनावरण कब किया गया था? तो याद रखिएगा ये जो अनावरण है वो एक नवंबर को किया गया था, एक नवंबर 2022 को। कहाँ किया गया था? तो कलेक्ट्रेट चौक रायपुर में। इसके मूर्तिकार कौन थे? तो पद्मश्री जे एन नेल्सन जी, जो भिलाई के हैं। ठीक है, इस यह किस धातु से निर्मित है? तो कांस्य धातु से निर्मित किया गया था छत्तीसगढ़ महतारी की जो प्रतिमा है। इसकी ऊंचाई 11 फीट थी। प्रावधान अगर बात करें तो प्रदेश के सभी जिलों में प्रतिमा स्थापित की जाएगी। राज्य सरकार के सभी शासकीय कार्यक्रमों में प्रतिमा लगाना अनिवार्य है। कुछ इस प्रकार से ये जो प्रतिमा है इसका अनावरण किया गया था कलेक्ट्रेट चौक आपका रायपुर में सीएम भूपेश बघेल के द्वारा तत्कालीन Chhattisgarh महतारी का ही प्रतिमा का अनावरण किया गया था। कांस्य धातु से निर्मित है, जेएम नेल्सन जी के द्वारा बनाया गया था। आशा है कि आज का यह सेशन आपको समझ आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को Like करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल Subscribe करें। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।